हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है, आपने देखा है कि जो यहाँ पे फेज 11 है उसकी यहाँ पे वैकेंसीज आपको देखने को मिली हैं, ठीक है। तो अब आज हमारे इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कैसे इस फॉर्म को हमने भरना है और क्या-क्या दिक्कतें यहाँ पे बच्चों को आ रही है, जिससे आगे आप लोग क्या कर सको, आप लोग उसमें पर्टिकुलरली देखकर आप जान सको कि आपने उस फॉर्म को कैसे भरना है। तो यहाँ पे जाने से पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे बता देता हूँ, देखिए कौन-कौन से एग्जाम है वो लाइन अप है और कौन-कौन से अपकमिंग वैकेंसीज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। देखिए सीएचएसएल का टीयर 1 का जो पेपर है वो 9 से 21 मार्च है, क्योंकि आईबी का जो टीयर 1 है वो आपका अप्रैल से मई के बीच में हो सकता है। एमटीएस का यहाँ पे जो टीयर 1 है, SSC ने बोला है कि अप्रैल 2023 में इसका एग्जाम हो जाएगा, इसकी एग्जाम डेट भी खत्म हो चुकी है और इसकी भी खत्म हो चुकी है। फेज 1 का एग्जाम कल ही आया है, आपने देखा है, अभी आप इसका फॉर्म भर सकते हो और जून 2023 में आप इसका एग्जाम को, आपको इसका एग्जाम देखने को मिल जाएगा। और ये जो फेज 11 है ना, इसके बारे में हम लोग आज यहाँ पे बात करने वाले हैं। ओके, सीजीएल आपको अप्रैल में देखने को मिल जाएगा, एग्जाम इसका जुलाई में होगा। सीएचएसएल आपका मई में आपका आ जाएगा, ठीक है। ये दो हज़ार बाईस, ये 2022 वाला, ये आपका 2023 में, 23 वाले की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ जो कि अपकमिंग होगा। अगस्त 2023 में आपको इसका एग्जाम देखने को मिल जाएगा। इन दोनों की तैयारी आप हमारे साथ मिलके कर सकते हैं और ये चारों की जो तैयारी है वो भी हमारे जो आप ixamBee का चैनल देखते हैं SSC बी का, आपको वहाँ पे इससे रिलेटेड वीडियोस देखने को मिल जाएंगे, तो आप जरूर जाकर उन पे विजिट कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि भाई कट ऑफ कितनी गई थी फेज 10 की। फेज 10 की अगर मैं यहाँ पे बात, बात करूँ, देखिए 11 वाला अभी हमारा चल रहा है ना, तो मैं 10 की बात करता हूँ। मैंने यहाँ पे क्या करा है ना, जो हाईएस्ट कट ऑफ मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जो कि 10th हो गया, 12th हो गया, ग्रेजुएशन हो गया। यहाँ पे आपको पता है 200 मार्क्स का पेपर होता है जो आपका प्री है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे पेपर होता है। देखिए 200 मार्क्स का पेपर होगा ना, तो यहाँ पे मैं ईस्टर्न रीजन की बात कर रहा हूँ, आपका जो नॉर्दर्न रीजन है, सदर्न रीजन है, ठीक है, वो अलग हो सकता है। यहाँ पे मैं नॉर्दर्न रीजन की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आप देख रहे हो नॉर्दर्न रीजन, यहाँ पे ईस्टर्न रीजन हो गया। तो यहाँ पे जब आप देखोगे ऑफिस अटेंडेंट जो कि 10th level की पोस्ट होती है, ये जो SSC का फेज वाली भर्तियां होती है ना, सिलेक्शन पोस्ट वाली, इसमें आपको 10th base, आपको 12th base और आपको ग्रेजुएशन बेस, तीनों ही भर्तियां देखने को मिलती हैं। ओके, तो यहाँ पे ऑफिस अटेंडेंट जो कि 10th level पे था, तो यहाँ पे आप देख रहे हो 155 गई है हाईएस्ट कट ऑफ, लोएस्ट का यहाँ पे इन्होंने अभी बताया नहीं है। 12th का आप देख रहे हो डाटा एंट्री ऑपरेटर है जो कि नॉर्दर्न रीजन में 174 बहुत ही ज़्यादा हाईएस्ट कट ऑफ है, क्योंकि इसका एग्जाम भी ईजी आता है, इतना हार्ड नहीं आता है as compare to other exam. Graduation का अगर आप देखोगे तो डाटा एंट्री ऑपरेटर जो कि यहाँ पे ग्रेड बी आप देख रहे हो, तो यहाँ पे 158 जो इसकी हाईएस्ट कट ऑफ गई थी, तो आप ये देख सकते हो ये आपका यहाँ पे क्या रहने वाला है, सेफ स्कोर रहने वाला है। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं पिछले बार की कट ऑफ के हिसाब से, और अगर आप लोगों का रीजन अलग अलग है तो यहाँ पे अलग अलग मेरिट जा सकती है। ये मैं आपको पहले बताता हूँ, क्योंकि इसकी जो वैकेंसीज आती है ना वो जोन वाइज आती है। अब आपका जो रिजल्ट निकलेगा वो जोन वाइज भी अलग निकलेगा, तो वहाँ पे जो आपके हाईएस्ट कट ऑफ है वो इससे ज़्यादा या इससे कम भी हो सकती है। ये एग्जैक्ट नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको हाईएस्ट कट ऑफ बता दी है, जो कि एग्जैक्ट यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए देखिए, आपने फेज इलेवन देख लिया है, इसकी वैकेंसीज आ चुकी हैं। तो आप 6 मार्च से लेकर 27 मार्च तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। और अगर आपको लगता है कि आपने कुछ गलत भर दिया है तो आप क्या करेंगे, 3 अप्रैल से लेकर 5 अप्रैल के बीच में आप उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हो। और जो इसका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है, सीबीई जिसे हम लोग बोलते हैं, वो आपको जून जुलाई 2023 में टेंटेटिव बताया गया है SSC के द्वारा। ओके, तो ये आप लोगों ने यहाँ पे डेट याद रखनी है कि 27 क्या है, इसकी लास्ट डेट है। एग्जाम इसका कब है, यहाँ पे जून जुलाई 2023 में आपको इसका एग्जामिनेशन देखने को मिल जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, इसका जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन है, जो आपका पेपर वन, यानी कि मैं जो आपका यहाँ पे बात कर रहा हूँ, जो फर्स्ट जो इसका पेपर है, आप देख रहे हो यहाँ पे कि जो आपका जो पेपर होगा ना, उसका जो लेवल होगा, लेवल किस हिसाब से होगा, या तो मैट्रिकुलेशन जो आपने टेंथ के हिसाब से भरा है, या तो आपका ट्वेल्थ के हिसाब से होगा जो कि आपका हायर सेकेंडरी के हिसाब से, और ग्रेजुएशन जो कि आपने ग्रेजुएशन के बेस पर भरा है उसी हिसाब से यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन जो ये सेट है, चार का सेट है, आपका यही रहने वाला है। देखिए आपका यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग आपका हो जाएगा, यहाँ पे जीए हो जाएगा, जीए जीके, क्वांट यानी कि मैथ्स हो जाएगा, बेसिक बोला है यहाँ पे इन्होंने, बेसिक बोला है, ठीक है, और इंग्लिश। देखिए यहाँ पे पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन है, दो दो मार्क्स के हैं, तो यहाँ पे पचास मार्क्स का हो जाएगा। तो यहाँ पे हंड्रेड क्वेश्चन है, टू हंड्रेड मार्क्स है, और आपको यहाँ पे साठ मिनट का टाइम दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए आप हंड्रेड आपके क्वेश्चन हो गए, टू हंड्रेड आपके मार्क्स हो गए, और जो टाइमिंग दिया जाता है आपको सिक्सटी मिनट का टाइमिंग यहाँ पे दिया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तीनों आपने लेकर चलना है कि टाइम मैनेजमेंट आपने करना है यहाँ पर, ठीक है। और टाइम मैनेजमेंट के साथ साथ आपने देखना है कि आपने गलत भी नहीं करना है, गलत करोगे तो आपके मार्क्स कम हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपने टाइम मैनेजमेंट तो करना ही है, साथ में आपने यहाँ पे 150 प्लस स्कोर करने का भी सोचना है, क्योंकि अगर आप 75 प्लस सही करके आओगे तो आपका यहाँ पे सेलेक्ट होने के चांसेस बहुत बढ़ जाएंगे। और मैं दोबारा कह रहा हूँ कि अगर आपने टेंथ लेवल का भरा है तो पेपर यहाँ पे बहुत क्या बोलते हैं आपका टेंथ लेवल के हिसाब से आएगा, और ट्वेल्थ का भरा है तो आपको हायर सेकेंडरी के हिसाब से देखने को मिलेगा। और अगर ग्रेजुएशन वाला फॉर्म भरा है तो आपने जो आपके क्वेश्चंस आएंगे वो ग्रेजुएशन बेस पर आएंगे, मतलब जो उनका लेवल होगा वो टेंथ से और ट्वेल्थ से थोड़ा हार्ड होगा। और यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग आप देख रहे हो ना पॉइंट फिफ्टी है, यानी कि वन बाई फोर आपको नेगेटिव मार्किंग देखने को मिल जाएगी। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है यहाँ पे, क्या बोल रहे हैं, जो आपने मार्क्स स्कोर करे हैं कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में तो उसको नॉर्मलाइज करा जाएगा। और ये जो नॉर्मलाइज करने का फॉर्मूला है वो SSC ने अपने वेबसाइट में दे रखा है। और देखिए यहाँ पे ज़्यादातर पोस्ट में आपको स्किल टेस्ट मांगा जाएगा, जैसे मान लीजिए डाटा एंट्री ऑपरेटर है, टाइपिस्ट है, तो उसमें आपकी टाइपिंग मांगी जाएगी, डाटा एंट्री का टेस्ट है, टाइपिंग का टेस्ट है, और आपकी कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी का टेस्ट है, तो ये तो आपका होगा ही। आप ये मान लीजिए कि मैक्सिमम पोस्ट में ये सब मांगा ही होगा। और यहाँ पे जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो भी आपसे मांगी गई है कि आपके साथ जो जैसे आपका टेंथ मांगा गया, टेंथ के साथ आपको यहाँ पे मान लीजिए एक साल का या दो साल का डिप्लोमा मांगा गया कंप्यूटर में या फिर किसी और चीज़ में जो कि स्पेसिफिक पोस्ट है।
और यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जो ये आपका टेस्ट होगा, computer proficiency test, typing test, data entry test, तो ये क्या होगा, क्वालिफाई होगा नेचर में, ठीक है। ये सिर्फ आपने क्वालिफाई करना है। और ये जो कमीशन है ना, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हो जाएगी, यहाँ पे देखिए इन्होंने सिंपली यहाँ पे बोला है ना कि the commission shall have the discretion to fix different minimum qualifying standard. तो यहाँ पे आपने देखना है कि यहाँ पे जो क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड है वो डिफरेंट होंगे, ठीक है। कैटेगरी वाइज आपकी अलग अलग मेरिट लगने वाली है। और जो आपके कैंडिडेट हैं, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो कैंडिडेट हैं वो कंसिडर भी अलग अलग किए जाएंगे, अलग अलग जोन के हिसाब से, अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से। आपकी ओबीसी है, आपका एससी है, आपका एसटी है, आपका ईडब्ल्यूएस है, तो यहाँ पे आपको अलग अलग कैटेगरी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, सबका ही एक साथ यहाँ पे नहीं आएगा। अब यहाँ पे देख लीजिए आप, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि टोटल वैकेंसीज कितनी है। आपने देखा होगा फाइव थ्री सिक्स नाइन, तो यहाँ पे टोटल वैकेंसीज हो गई। अब आप यहाँ पे जब देखोगे ना, इस फॉर्म को पूरा का पूरा खोलोगे तो यहाँ पे ना आपको मिल जाएगा मैट्रिकुलेशन, ठीक है। मैट्रिकुलेशन यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि यहाँ पे सिर्फ इन्होंने बता रखा है टेंथ आपके पास होना चाहिए, टेंथ आपके पास होना चाहिए। यहाँ पे देख रहे हो आप ट्वेल्थ आपके पास होना चाहिए। क्या इन्होंने यहाँ पे ये बताया है कि ट्वेल्थ के साथ आपको क्या क्या चीज़ें भी ज़रूरी है। यहाँ पे इन्होंने वैकेंसीज बताई, टोटल वैकेंसीज। यहाँ पे इन्होंने यूआर का बताया है कि यूआर की इतनी वैकेंसीज है। यहाँ पे टोटल वैकेंसीज बता दी और कंप्लीट इन्होंने टोटल बता दी फाइव थ्री सिक्स नाइन वैकेंसीज है। अभी जो फेज की वैकेंसीज होती है ना सिलेक्शन पोस्ट की, ये होती क्या है, ये आपको जानना जरूरी है। देखिए यहाँ पे क्या होता है ना, आपने देखा होगा कि SSC जो MTS है, सीएचएसएल है और सीजीएल है, ये तीनों एग्जाम करवाती है और इसी के साथ साथ और भी एग्जाम्स करवाती है। अब ये जो एग्जाम्स करवाती है ना SSC, यहाँ पे जो सिलेक्ट होते हैं बच्चे, अब वो बच्चे सारे के सारे यहाँ पे ज्वाइन नहीं करते हैं, ओके। ये बात आपने यहाँ पे ध्यान देना। और जो ज्वाइन नहीं करते हैं और जो वैकेंसीज खाली रह जाती हैं, उन सभी को यहाँ पे SSC लास्ट में प्लस करता है। जैसे मान लीजिए किसी में हज़ार बजी, किसी में पंद्रह सौ बजी, किसी में दो हज़ार बज गई, इन सभी को वो प्लस करता है और फिर निकालता है यहाँ पे फेज वाली भर्तियां। और भी जो डिपार्टमेंट्स हैं वो SSC को ये कहते हैं कि SSC आप हमारे लिए भर्ती करवाइए, तो SSC बोलता है कि ठीक है, आपकी अलग से तो भर्ती नहीं निकल सकती, जैसे दिल्ली पुलिस है, दिल्ली पुलिस की भर्ती अलग से निकलती है, लेकिन SSC इनको बोलता है कि SSC जैसे जैसे मान लीजिए कोई डिपार्टमेंट ने बोला है कि चार वैकेंसीज हमारी है, किसी और डिपार्टमेंट ने बोला कि हमारी अठारह वैकेंसीज है, इन सभी को वो क्लब करता है और इन सबको क्लब करने के बाद वो निकालता है फेज भर्तियां, ओके। अब इनके सभी के जो क्वालिफिकेशन स्टैंडर्ड होते हैं वो अलग अलग होते हैं, अब सबके सेम नहीं होते, किसी का टेंथ है, किसी का ट्वेल्थ है, किसी का ग्रेजुएशन है। ग्रेजुएशन आपका किसी में बीएससी मांगा है, किसी में बीकॉम मांगा है, अलग अलग होगा सब में। बहुत कम इसमें ऐसे वैकेंसीज होंगे जिसमें आपको सिंपल टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन देखने को मिलेगा, ओके। तो आपने बेसिकली फोकस किसको करना है, अगर आपके पास कोई स्पेशल एजुकेशन है, जैसे कि आपने बीएससी विद केमिस्ट्री किया है या फिर बीएससी के साथ आपने कोई डिप्लोमा किया है, तो वहाँ पे जो जो आपसे मांगा गया होगा आपने उसी हिसाब से आगे चलना है, ओके। तो ये सब चीज़ें होगी यहाँ पे। अब सबसे पहले आपने क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको जब आप नोटिफिकेशन खोलेंगे ना, तो यहाँ पे आप देखो नोटिफिकेशन ना आपको SSCBee Telegram channel पे मिल जाएगा, ये आप यहाँ पे ध्यान देना, SSCBee Telegram channel link आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगा। तो जब आप यहाँ पे नोटिफिकेशन खोलोगे तो यहाँ पे आपको ये दिख रहा है वेबसाइट, यहाँ पे आपको वेबसाइट का लिंक दिख रहा होगा। वेबसाइट को क्लिक करना है, यहाँ पे वेबसाइट को क्लिक करने के बाद ये कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। ऐसा इंटरफेस खुलेगा जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जोन दिख जाएगा। जैसे मान लीजिए आपका सेंट्रल जोन है तो यहाँ पे सेंट्रल जोन क्लिक कर दोगे आप। जैसे मेरा यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, यहाँ पे क्या हो गया, नॉर्दर्न रीजन हो गया मेरा, ठीक है। कौन सा रीजन हो गया आपका, यहाँ पे सेंट्रल रीजन हो गया, तो आप सेंट्रल रीजन क्लिक करिए। जैसे मेरा नॉर्दर्न रीजन है तो मैंने यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन को क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे नॉर्दर्न रीजन आ गया और यहाँ पे जब आप खोलोगे ना तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। इसमें सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा फेज 11 का सिलेक्शन पोस्ट का। तो ये आपने दोनों क्लिक कर दिया। यहाँ के बाद आप इसको सर्च करना, सर्च करने के बाद आपका कुछ ऐसा खुल जाएगा यहाँ पे और आपकी बहुत बड़ी एक लिस्ट खुल जाएगी। अब यहाँ पे आपने एक एक पोस्ट को यहाँ पे डिटेल्स देखनी है कि क्या आप इसको भर पाओगे। देखिए यहाँ पे क्या है, लेवल 6 तो ऑब्वियसली ये किसकी होगी, ये होगी ग्रेजुएशन वाले की। यहाँ पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिख भी जाएगा कि यहाँ पे इन्होंने क्या मांगा है। जैसे मान लीजिए मुझे मैनेजर ग्रेड 2 का भरना है, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें ग्रेजुएशन है, ठीक है, 18 से 30 है मेरे हिसाब की है, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे व्यू डिटेल करूंगा। जैसे ही मैं व्यू डिटेल करूंगा तो मुझे ऐसा एक इंटरफेस खुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे पोस्ट कोड हो गई आपकी, पोस्ट का नेम हो गया और यहाँ पे क्वालिफिकेशन क्या मांगी, ग्रेजुएशन एंड अबव। अब यहाँ पे देखिए आप कि एजुकेशन क्वालिफिकेशन रियल में क्या मांगी है। यहाँ पे तो उन्होंने सिंपल ग्रेजुएशन लिखा था। अब देखिए इन्होंने बोला है कि बैचलर डिग्री होनी चाहिए कॉमर्स और बिजनेस स्टडीज के साथ, या फिर इकोनॉमिक्स के साथ, या फिर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, किसी भी यूनिवर्सिटी से जो कि रिकॉग्नाइज होगी। और साथ ही साथ में इन्होंने बोला है 2 ईयर का आपको एक्सपीरियंस चाहिए अकाउंट्स वर्क में, किसी भी गवर्नमेंट ऑफिस में, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में, या फिर ऑटोनोमस या फिर स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन में। यानी कि सिंपल सिंपल यहाँ पे क्या बोल रहा है, सरकारी संस्थान में आपके पास 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब यहाँ पे इन्होंने ये नहीं बोला कि सरकारी नौकरी होनी चाहिए, क्या पता आप वहाँ पे प्राइवेट के तौर पे काम करते हो सरकारी इंस्टीट्यूट में, होता है ना। और यहाँ पे क्या बोला है पर्टिकुलरली, यहाँ पे आप देख रहे हो सब्जेक्ट आपको दिया है, तो यहाँ पे आप देख रहे हो ना कि यहाँ पे तो सिर्फ इन्होंने ग्रेजुएशन लिखा था, लेकिन बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि क्या ये सिर्फ ग्रेजुएशन का है। तो यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पे आप देख रहे हो ना, EQ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप यहाँ पे ध्यान देना कि सर यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन मांगी हुई है ना, ये देख के आप फॉर्म को भरना। अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो 2 साल का भी यहाँ पे मांगा गया है एक्सपीरियंस, तो आप ये ध्यान देना। वैकेंसी कितनी है यहाँ पे, 1 है जो कि UR के लिए, एज लिमिट 18 टू 30 है। ओके, पे लेवल आपको दे रखा है यहाँ पे, और यहाँ पे आपको बाकी चीज़ें बता रखी है। इनिशियल प्लेस ऑफ पोस्टिंग भी दिल्ली बता रखी है। ओके, अब यहाँ पे आप सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखोगे कि यहाँ पे अगर आपने ये फॉर्म भरना है तो आप यहाँ पे सिंपली जब आप इसको ओपन करोगे तो यहाँ पे आपका जो इंटरफेस खुलेगा वो सिलेक्शन पोस्ट का। आप यहाँ पे SSC की वेबसाइट में आप क्या करोगे, रजिस्ट्रेशन करोगे अपना जो आपने करा है, आप अपना आईडी दोगे, उसके बाद आप जाकर वहाँ पे आपको लास्ट में इंटरफेस खुलेगा जहाँ पे आपका आएगा सिलेक्शन पोस्ट, वो क्लिक कर देना, वहाँ पे जाकर आप इसका फॉर्म भर पाओगे। पोस्ट कोड ही याद कर लेना आप लोग, जब भी आप लोग ये वाला देखोगे, जब आप जैसे आपने जोन अपना क्लिक कर लिया और जोन क्लिक करने के बाद आपका ये लिस्ट खुल गया, यहाँ पे ना पोस्ट कोड लिखते रहना कि ये ये पोस्ट कोड मुझे भरनी है। आपने सारी पोस्ट कोड देख ली और आपको लगा कि ये ये जैसे मान लीजिए मुझे तीन पोस्ट भरनी है, तो यहाँ पे आप देख लेना एक बार कि हाँ मुझे कौन कौन सा भरना है। तो जब वहाँ पे आपकी आएगा हिसाब किताब जो कि आपका भरने वाला होगा पोस्ट का, तो वहाँ पे आप इसको हिसाब इतने हिसाब से भर सकते हो। तो ये है आपका कुछ, यहाँ पे आप लेवल वन देख रहे हो तो पर्टिकुलरली ये टेंथ लेवल का होगा, ठीक है। लेवल वन की जॉब टेंथ की ही होती है, सिक्स सेवन की जॉब ग्रेजुएशन की होती है, थ्री फोर की किसकी होती है, ट्वेल्थ लेवल की होती है। तो यहाँ पे आप उस हिसाब से लगा सकते हो। वैसे भी अगर आप ये व्यू डिटेल करोगे तो आपको वहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन रियल में जो मांगी है वो आपको देखने को मिल जाएगी। तो गाइज और कोई अगर प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म भरने में तो आप लोग मुझे बताना कमेंट में, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।